तो इस वीडियो में हम बात करेंगे न्यूजीलैंड एंड पाकिस्तान के बीच में जो फर्स्ट T20I match खेला जाने वाला है शुक्रवार को, उसके बारे में। तो इस वीडियो में हम इन डेप्थ डिस्कशन करेंगे इस पर्टिकुलर मैच का, ग्राउंड स्टैट्स देखेंगे, हेड टू हेड स्टैट्स देखेंगे इन दोनों टीम का, जब एक दूसरे के अगेंस्ट खेलते हैं और जब न्यूजीलैंड में खेलते हैं तब का भी हम हेड टू हेड स्टैट्स देखेंगे, ग्राउंड रिपोर्ट देखेंगे, पिच रिपोर्ट देखेंगे, ग्राउंड का डायमेंशंस देखेंगे, कौन से प्लेयर्स को हमें Dream11 में ट्राई करना है, कौन से प्लेयर्स को नहीं करना है, कौन से प्लेयर्स को स्मॉल लीग में ट्राई करना है, कौन से प्लेयर्स को ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, ये सब हम देखेंगे। टीम न्यूज़, इंजरी न्यूज़ से लेके प्रोबेबल प्लेइंग 11 तक सब बारीकी से डिस्कशन करने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो वीडियो पे आप आखिर तक बने हो और वीडियो को आखिर तक देखने के बाद अगर आपको बिल्कुल लगे कि थोड़ा सा भी पसंद आया ये वीडियो, तो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में एक कमेंट करके आप ज़रूर जाना। और दोस्त, वीडियो को देखने के साथ साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मैं अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक छोड़ के जा रहा हूँ। उस टेलीग्राम चैनल के लिंक पे आप क्लिक करना और मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद और प्लेइंग 11 आने के बाद जो फाइनल टीम मेरा होगा खुद का, वो मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ, जिसको आप यूज़ करके अच्छा अर्निंग कर सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा मैच के बारे में। अब मैच कितने बजे शुरू होगा? मैच इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से शुरू होगा सुबह 11:30 बजे। अब देख लेते हैं थोड़ा हेड टू हेड स्टैट्स, ठीक है। अब हेड टू हेड स्टैट्स मतलब क्या, हम तीन तरह के का हेड टू हेड स्टैट्स देखेंगे। पहले वाला जो T20 international matches में ये पाकिस्तान और न्यूजीलैंड दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट खेले हैं, तो क्या सिनेरियो रहा है। तो यहाँ पे टोटल 12 मैचेस खेले गए हैं, जहाँ पे पाकिस्तान ने 9 बार जीता है और न्यूजीलैंड सिर्फ 3 बार जीत पाए हैं, ठीक है। बाकी head to head stats in T20Is in New Zealand, मतलब न्यूजीलैंड का सरजमी पे जब पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच में मैचेस हुआ T20I, तब क्या हुआ, तब टोटल 9 मैचेस खेला गया, जहां पे न्यूजीलैंड ने सिर्फ 5 बार जीता और पाकिस्तान ने 4 बार जीता। मतलब पाकिस्तान बहुत ज़्यादा पीछे नहीं है जब भी न्यूजीलैंड पे मैचेस होता है। तो ये चीज़ आप ज़रूर से कंसिडर करना। और लास्ट 5 हेड टू हेड्स अगर आप देखोगे इन दोनों टीम्स के बीच में, चाहे कहीं पे भी खेला गया हो, तो न्यूजीलैंड ने एक बार भी नहीं जीत पाया, जहां पे पाकिस्तान ने 5-0 से क्लीन स्वीप किया है। तो वो गया हेड टू हेड। अब देख लेते हैं वेन्यू का कुछ बातें, ठीक है। अब वेन्यू क्या है? वेन्यू है ईडन पार्क ऑकलैंड। अब यहाँ पे एवरेज स्कोर कितना बनता है? लगभग लगभग आप 165 से 170 तक एक्सपेक्ट कर सकते हो, और नीचे आके अगर बहुत अच्छा हिटिंग हो गया तो 180 भी जा सकता है, बट एवरेज स्कोर आप 165 पकड़ के चलो, ठीक है। अब highest team inning, highest team inning मतलब इस ग्राउंड पे कौन सा टीम हाईएस्ट रन किए हैं T20I international में, और वो कौन सा टीम है? वो है ऑस्ट्रेलिया का। किसके अगेंस्ट किया था? न्यूजीलैंड के अगेंस्ट। कितना किया था? 245 for 5, ठीक है। तो न्यूजीलैंड के अगेंस्ट ही न्यूजीलैंड में आके ऑस्ट्रेलिया ने इतना बढ़िया स्कोर किया और वो भी चेस करते हुए। ये रन जो हुआ था चेस करते हुए हुआ था, तो ध्यान रखना इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे चेजिंग बहुत अच्छा होता है और उसका भी स्टैट मैं नीचे दिखाने वाला हूँ। बाकी लोएस्ट टीम इनिंग इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे, मतलब कौन सा टीम है जो इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे सबसे कम रन पे ऑल आउट हो गए 20 ओवर में, तो वो है न्यूजीलैंड, जो किए थे 107 रन्स, किसके अगेंस्ट, साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट। तो न्यूजीलैंड का इस पर्टिकुलर ग्राउंड में उतना कुछ अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, ठीक है। बाकी हाईएस्ट चेस जैसा कि मैंने बोला वो ऑस्ट्रेलिया वाला ही है, 245 for 5 versus New Zealand. तो चलिए देख लेते हैं अब कि अगर कैप्टन टॉस जीतता है तो उनको बॉलिंग फर्स्ट करना चाहिए या बैटिंग फर्स्ट, क्योंकि last 5 head to head matches जो यहाँ पे हुआ था T20I, तो वहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम एक बार भी नहीं जीत पाई। हालांकि जो चेजिंग टीम था वो 5 के 5 बार जीते। तो जो भी कैप्टन टॉस जीतता है कल should bat first, मतलब should bowl first, sorry. अब देख लेते हैं थोड़ा ग्राउंड डायमेंशंस, मतलब ग्राउंड का साइजेस क्या है, मतलब छोटा बाउंड्री है या बड़ा बाउंड्री है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ग्राउंड का जो विड्थ है, ठीक है, जो हॉरिजॉन्टल वाला विड्थ है वो है 69 मीटर ऑलमोस्ट, एंड जो लेंथ है मतलब वर्टिकल वाला वो है 55 मीटर्स। तो यहाँ पे बाउंड्री का साइज़ आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा छोटा है, मतलब सामने वाला जो बाउंड्री है बैट्समैन का सामने वाला जो स्ट्रेट सिक्स लगाना पसंद करते हैं उनको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। और जो फुल लेंथ में डिलीवरी आएगा वो straight and long on long off पे जो हिट होने वाला है सिक्स, वो बहुत ईजिली होने वाला है। और जो भी बॉल बाउंसर आएगा उसको थोड़ा सा मारने में दिक्कत हो सकता है, क्योंकि जो साइड वाला जो बाउंड्रीज़ है वो थोड़ा सा बड़ा है इन कंपैरिजन टू the सामने वाला बाउंड्रीज़। तो इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे जो भी बॉलर बाउंसर्स का यूज़ करेंगे, शॉर्ट ऑफ गुड लेंथ या half trackers and pace off deliveries का यूज़ करेंगे, वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो सकते हैं उनके तुलना में जो फुल लेंथ डिलीवरी करना पसंद करते हैं। अब देख लेते हैं इस ग्राउंड पे एक विकेट गिरने के लिए कितना रन्स बनता है। तो इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे 24.15 मतलब 25 रन के बनने के बाद एक विकेट गिरता है, ऐसा स्टेटिस्टिकली देखा गया है। और एवरेज रन्स पर ओवर यहाँ पे 8.76 मतलब 9 रन के करीब हर ओवर में बनता है। तो अब देख लेते हैं जो होम साइड है मतलब न्यूजीलैंड का इस ग्राउंड पे कितना ज़्यादा एडवांटेज है। तो यहाँ पे टोटल 30 मैचेस खेला गया, जहाँ पे होम साइड मतलब न्यूजीलैंड सिर्फ 8 बार जीता है। और जो टूरिंग साइड था, चाहे वो पाकिस्तान हो, इंडिया हो, ऑस्ट्रेलिया हो, इंग्लैंड हो, कोई भी हो, ठीक है, उन्होंने 22 बार जीता है। तो न्यूजीलैंड का इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे बीइंग अ होम साइड कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, तो कल एक उलटफेर हो सकता है। न्यूजीलैंड के ग्राउंड में आके न्यूजीलैंड को ही हरा जा सकते हैं पाकिस्तान। हालांकि पाकिस्तान के लिए जो बड़ा न्यूज़ है वो बाबर आज़म नहीं खेलने वाले, तो वो भी कंसिडर हमको करना पड़ेगा। फिर भी जिस तरीके का रिकॉर्ड है न्यूजीलैंड का इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे, वो कुछ खास नहीं है। तो अब देख लेते हैं इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे कौन से बैट्समैन का हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर है और कौन से बॉलर का बेस्ट बॉलिंग जो फिगर है वो है, ठीक है। बाकी बेस्ट इंडिविजुअल स्कोर अगर आप देखोगे तो मार्टिन गप्टिल का 105 किए थे वर्सेस ऑस्ट्रेलिया इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे। तो मार्टिन गप्टिल को आप 1 से 2 टीम में ग्रैंड लीग में कैप्टन बना के चलना, ठीक है। सिर्फ 1 से 2 टीम में अगर आप ग्रैंड लीग में 11 से 11 टीम लगा रहे हो तो। बाकी बेस्ट बॉलिंग फिगर आप देखोगे तो टीम सऊदी जो इस पर्टिकुलर मैच में नहीं खेल रहे हैं क्योंकि स्क्वाड में नहीं है, उनको रेस्ट दिया गया है, उनका बेस्ट बॉलिंग फिगर है वर्सेस पाकिस्तान और वो है 5 for 18। अब देख लेते हैं इस पर्टिकुलर ग्राउंड में जो हाईएस्ट बैटिंग एवरेज है वो कौन से बैट्समैन का है। मार्टिन गप्टिल का 4th highest average है ऑन this particular ground, जहाँ पे उन्होंने 15 मैचेस खेले हैं। 15 मैचेस के 15 इनिंग्स में 4 50 और 100 के साथ 576 रन्स किए हैं। एवरेज है 41.14, स्ट्राइक रेट है 170 एंड हाईएस्ट बीइंग 105, मतलब 105 रन का हाईएस्ट स्कोर है। तो इस पर्टिकुलर ग्राउंड को मतलब मार्टिन गप्टिल बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। हालांकि जो लास्ट टूर हुआ था इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट, वहाँ पे मार्टिन गप्टिल कुछ खास नहीं कर पाए, बट ओवरऑल इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे मार्टिन गप्टिल का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। और उस पर्टिकुलर लिस्ट में जो 11th position पे है वो है टीम सेफर्ट, जिन्होंने 8 मैचेस के 8 इनिंग्स में 119 रन्स किए हैं। एवरेज कुछ खास नहीं है 17, बट हाईएस्ट है 39। तो अब देख लेते हैं इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे मोस्ट सक्सेसफुल बॉलर्स कौन रहे हैं, ठीक है। वहाँ पे नाम है टीम सऊदी का, ट्रेंट बोल्ट का, लॉकी फर्ग्यूसन का, काइल मिल्स का, बट ये सारे कल के मैचेस नहीं खेलने वाले, तो इनका जो स्टेटस मतलब जो स्टैट है वो बोल के फ़ायदा है नहीं। तो उनके बाद जिनका नाम है वो है मिचेल सैंटनर, जिन्होंने 11 मैचेस खेले हैं इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे, 34.4 ओवर्स बॉलिंग किए हैं, 292 रन्स खर्च करके 9 विकेट लिए हैं, मतलब 11 मैचेस में 9 विकेट। हम समझ सकते हो उतना कुछ खास हेल्प इस पिच से स्पिनर्स को नहीं मिलता, इसलिए मिचेल सैंटनर को सिर्फ 9 विकेट मिल पाए और 292 रन्स खर्च किए, जहाँ पे एवरेज इनका 32.44 है विद बेस्ट बॉलिंग figure of 2 for 14 and economy है 8.42। एंड उस लिस्ट पे जो उनके नीचे हैं वो है ईश सोधी, जो 8 मैचेस में 9 विकेट लिए हैं एंड 240 रन्स खर्च किए हैं। बेस्ट बॉलिंग फिगर है 3 for 30, average है 26.67 जो सैंटनर से बेटर है एंड इकोनॉमी भी लगभग सिमिलर ही है 8.32। एंड उसके बाद जो नाम है वो है जिमी नीशम। ये तीनों ही बॉलर्स कल खेल सकते हैं तो ध्यान रखना। 3 मैचेस खेले हैं Jimmy Neesham, 7.3 overs bowling किए हैं ओनली एंड 73 रन्स खर्च किए हैं, तो काफ़ी एक्सपेंसिव रहे हैं क्योंकि इनकी इकोनॉमी अगर आप देखोगे 9.73 का इकोनॉमी, जिनमें से वो 5 विकेट्स निकाल चुके हैं क्योंकि बैट्समैन इनको अटैक करना चाहते हैं और जब अटैक करने जाते हैं तभी इनको विकेट मिल जाता है और एवरेज है इनका 9 का। अब देख लेते हैं जो लास्ट मैच हुआ था इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे वो क्या हुआ था। वो हुआ था वेस्ट इंडीज़ एंड न्यूजीलैंड के अगेंस्ट, जहाँ पे वेस्ट इंडीज़ ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए 180 for 7 किया 16 ओवर्स में, क्योंकि इस पर्टिकुलर मैच में बारिश हुआ था तो ओवर्स कट गया था। बाकी न्यूजीलैंड ने वो लगभग चेस कर दिया था 179 for 5 in 15.2 overs, जहाँ पे DLS method से 5 विकेट्स से न्यूजीलैंड जीत हासिल कर लिए थे। उस पर्टिकुलर मैच में कौन कौन से परफॉर्मेंस रहे थे? लॉकी फर्गूसन ने 5 विकेट लिया था, टीम साउदी ने 2 विकेट लिया था। ये दोनों ही कल नहीं खेलने वाले, इसलिए ब्रैकेट में मैंने लिख दिया that they won't play. बाकी मिचेल सैंटनर ने 2 ओवर बॉलिंग करते हुए 23 रन खर्च किए थे, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव रहे थे और उनको विकेट भी नहीं मिला था। बाकी जिमी नीशम 1.3 ओवर्स में 32 रन्स खर्च कर दिए थे, बट इनको भी विकेट नहीं मिला था। बाकी बैटिंग में से अगर आप देखोगे तो मार्टिन गप्टिल लास्ट आउटिंग जब इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे हुआ था उन्होंने सिर्फ 5 रन किया था। टीम सेफर्ट 17 किए थे। डेवन कॉनवे जो लास्ट वेस्ट इंडीज़ के टूर में शाइनिंग स्टार रहे थे न्यूजीलैंड की तरफ से, उन्होंने 41 किए थे। ग्लेन फिलिप्स काफ़ी अच्छे टच में हैं फिलहाल, वो भी 22 किए थे। Jimmy Neesham 48 in 24 balls and Mitchell Santner 31 किए थे 18 बॉल्स पे। ये दोनों ही जो है लास्ट में हिटिंग करके न्यूजीलैंड को जीत दिलाए थे। अब देख लेते हैं प्रोबेबल प्लेइंग 11 न्यूजीलैंड का। तो Martin Guptill and Tim Seifert जो विकेट कीपिंग भी करेंगे, ये दोनों ओपनिंग करेंगे। नंबर 3 पे आएंगे डेवॉन कॉनवे, नंबर 4 पे Glenn Phillips, Mark Chapman at number 5, Jimmy Neesham at number 6, Mitchell Santner captain, then Dougie Bracewell, then Ish Sodhi, then Blair Tickner and then Scott Kuggeleijn. तो ये प्रोबेबल प्लेइंग 11 मेरे तरफ से होना चाहिए। बाकी टॉस के बाद हमको फाइनल प्लेइंग 11 मिल जाएगा, उसके मुताबिक हम अपने फाइनल टीम में चेंज करेंगे, जो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दूंगा। उस टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में है, आप जाके जुड़ सकते हो, ठीक है।
बाकी अब देख लेते हैं पाकिस्तान का प्रोबेबल प्लेइंग 11, क्योंकि इनके पास बाबर आज़म नहीं है तो ओपनिंग में एक स्लॉट जो है खाली हो जाता है। तो मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक अब्दुल्ला शफीक जो है वो ओपन कर सकते हैं। रिसेंटली जिम्बाब्वे के अगेंस्ट एक दो मैच में ओपन किए थे तो बहुत अच्छा परफॉर्म किए थे, तो मुझे लगता है अब्दुल्ला शफीक को ओपन करना चाहिए। और उनका डोमेस्टिक रिकॉर्ड भी T20I में काफ़ी अच्छा है, लगभग 50 का एवरेज है 10-11 मैचेस में। मैं आपको दिखाने वाला हूँ, वीडियो के आखिर तक देखो, आपको मैं सब स्टैट्स दिखाऊंगा। बाकी हैदर अली ओपन करना चाहिए अब्दुल्ला शफीक के साथ, फिर Mohammad Hafeez at number 3, the most dependable batsman in absence of Babar Azam. Then Khushdil Shah, अगर खुशदिल शाह नहीं खेलते तो हुसैन तलत को मौका मिलेगा, और अगर हुसैन तलत खेलते हैं तो खुशदिल शाह को मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। बाकी मोहम्मद रिजवान खेलेंगे नंबर 5, then Shadab Khan और फ़हीम अशरफ और इफ्तिखार अहमद में से कोई एक खेलेगा। अगर बैटिंग स्ट्रॉन्ग करना है तो इफ्तिखार अहमद, अगर बॉलिंग स्ट्रॉन्ग करना है तो फ़हीम अशरफ। बाकी इमाद वसीम खेलेंगे, then Shaheen Shah Afridi, then Wahab Riaz, then Haris Rauf. और अगर हरीस रऊफ़ नहीं खेलते हैं तो मोहम्मद हसनैन को मौका मिल जाएगा। और न्यूजीलैंड के प्लेइंग 11 बताते टाइम मैं एक बात बताना भूल गया कि केन विलियमसन नहीं अवेलेबल है फर्स्ट मैच के लिए, एंड ट्रेंट बोल्ट भी फर्स्ट मैच के लिए अवेलेबल नहीं है। उनको सेकेंड एंड थर्ड T20I जो होगा पाकिस्तान के अगेंस्ट, उन दोनों T20I में स्क्वाड में रखा गया है, बट फर्स्ट T20I में ये दोनों एब्सेंट है। तो हाँ, स्पेशल अटेंशन जिनको आपको देना है इस पर्टिकुलर मैच में, जिनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है बट अगर खेलते हैं तो ग्रैंड लीग का कैप्टन वाइस कैप्टन के काबिल है ये दोनों। नंबर 1 अब्दुल्ला शफीक, जो बाबर आज़म के एब्सेंस में जो ओपन करने वाले हैं मेरे हिसाब से पाकिस्तान की तरफ से। तो इनका डोमेस्टिक T20 matches अगर आप देखोगे तो 11 इनिंग्स ये खेले हैं डोमेस्टिक में T20 and 399 runs किए हैं। एवरेज है 49.87, स्ट्राइक रेट है 132 का। तो आप देख सकते हैं कितने कंसिस्टेंट प्लेयर हैं। और रिसेंटली एक T20I में जिम्बाब्वे के अगेंस्ट बाबर आज़म ओपन नहीं किए थे और अब्दुल्ला शफीक को ओपनिंग में भेजा गया था, जहां पे वो शायद not out रहे थे और 40 प्लस स्कोर किए थे और अपने टीम को जीत दिलाए थे। तो काफ़ी अच्छा कंसिस्टेंट परफॉर्मर हैं, देख के खेलते हैं, उतना मुंह उठा के हर एक शॉट को नहीं मारते। तो बहुत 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 अच्छे पिक है कल के लिए। लगभग 10 या 15% के करीब इनका सिलेक्शन है अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ रात को। तो मुझे लगता है कि ये सिलेक्शन ज़्यादा बढ़ने नहीं वाला, 30-35% तक ही जाएगा अगर उतना जाता है तो। मेरे स्मॉल लीग के टीम में आपको ये दिखेगा, आप भी इनको ट्राई ज़रूर से कर सकते हो। और जेकब डफी, जिनको कल डेब्यू मतलब मिल सकता है मौका, न्यूजीलैंड की तरफ से स्पेशल बॉलर, हम जब जो न्यूजीलैंड का ODD matches है एंड सुपर स्मैश जब कवर करते हैं तब इनको ज़रूर से टीम में रखते हैं, आपको पता ही होगा जो लेट नाइट मैचेस होते हैं। तो जेकब डफी का कल इंटरनेशनल डेब्यू हो सकता है न्यूजीलैंड की तरफ से। तो इनका अगर आप देखोगे तो 67 इनिंग्स खेले हैं डोमेस्टिक में T20 and 79 wickets निकाल चुके हैं with an strike rate of 16.5। तो काफ़ी इंप्रेसिव इनका रिकॉर्ड है। तो इन दोनों प्लेयर्स को आप स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग में captain vice captain as try कर सकते हो, ठीक है। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में मैंने लिया है ग्लेन फिलिप्स को, हालांकि ये विकेट कीपिंग नहीं करने वाले, नंबर 4 पे बैटिंग करेंगे। जो विकेट कीपिंग करेंगे न्यूजीलैंड की तरफ से वो है टीम सेफर्ट। आप चाहो तो टीम सेफर्ट को ले सकते हो। जो इनका जो इस ग्राउंड पे बैटिंग एवरेज है 17 का, वो मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया। और रिसेंटली जो वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट इनका परफॉर्मेंस है वो भी मुझे कुछ खास इंप्रेसिव नहीं लगा, इसलिए मैं टीम सेफर्ट को नहीं लिया है। याद रखना ये ओपन करेंगे, कभी भी अच्छा ब्लाइंडर खेल सकते हैं 50-60 रन का, तो हमें डायरेक्ट लॉस करवा सकते हैं। जो ग्लेन फिलिप्स जो काफ़ी अच्छे टच में हैं उनके साथ मैं जा रहा हूँ फ़िलहाल। बाकी सरफराज अहमद नहीं खेलने वाले, अगर खेलते हैं तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। मोहम्मद रिजवान मुझे लगता है कि कल खेलेंगे, तो इनको भी आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। बाकी सरफराज अहमद नहीं खेलने वाले मेरे हिसाब से, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। बाकी बैटिंग सेक्शन में आपको बाबर आजम मिल जाएंगे विथ 85% सिलेक्शन अभी फ़िलहाल, तो खेलने तो नहीं वाले क्योंकि पूरे T20I series से ही ये बाहर हो चुके हैं फिंगर इंजरी के चलते, ठीक है, फ्रैक्चर हो चुका है इनके फिंगर। बाकी मार्टिन गप्टिल को मैं लिया हूँ ऑब्वियसली। डेवन कॉनवे जो नंबर 3 पे खेलेंगे, काफ़ी सेंसिटिवली बैटिंग किए थे अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़, बहुत बहुत अच्छा लगा इनका बैटिंग देख के। बाकी मार्क चैपमैन को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में नहीं, क्योंकि थोड़ा सा नीचे आएंगे बैटिंग करने के लिए। और अगर मार्क चैपमैन को ट्राई करते हो तो गप्टिल, सेफर्ट एंड कॉनवे इनको छोड़ के जाना, ठीक है। उस टीम में इन तीनों को मत रखना क्योंकि ये तीनों जल्दी आउट होंगे तो ही मार्क चैपमैन का बारी आएगा, ठीक है। बाकी हैदर अली को मैंने लिया है जो ओपन करना चाहिए, मतलब टॉप 3 में पाकिस्तान की तरफ से आपको हैदर अली खेलते हुए दिख जाएंगे। हुसैन तलत में मुझे नहीं लगता हुसैन तलत कल खेलेंगे। और हाँ, खुशदिल शाह बहुत नीचे बैटिंग करते हैं, बट इनको अगर मौका मिलता है बैटिंग करने का तो उसका मतलब है पाकिस्तान का जो टॉप 2 या 3 बल्लेबाज है वो जल्दी आउट होंगे। तो जिस टीम में आप खुशदिल शाह को रख रहे हो या वाइस कैप्टन बना रहे हो, उस पर्टिकुलर टीम में पाकिस्तान का जो टॉप ऑर्डर है, अब्दुल्ला शफीक हो गया या फिर जो हैदर अली हो गया या मोहम्मद हफीज़, इन तीनों में से किन्हीं दो को छोड़ के चलना, ठीक है। तो ये लॉजिक है ग्रैंड लीग के टीम बनाने का।
बाकी यहाँ पे मैंने ये 4 बैट्समैन को ट्राई किया है, Guptill, Conway, Haider Ali and Abdullah Shafique. बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में मैं फ़िलहाल 2 ऑलराउंडर के साथ गया हूँ। मोहम्मद हफीज़ जो नंबर 3 पे बैटिंग करेंगे, 1-2 ओवर बॉलिंग भी कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ा तो। बाकी जिमी नीशम ये कुछ ओवर्स बॉलिंग डाल लेंगे एंड नीचे आके पावर हिटिंग करेंगे। तो ये दोनों तो मस्ट पिक हैं मेरे हिसाब से। बाकी आप शादाब खान को ट्राई कर सकते हो जो पाकिस्तान की तरफ से कैप्टनशिप करेंगे in absence of Babar Azam. Leg spinner है, T20I format में बहुत इफेक्टिव लेग स्पिनर है, स्पेशली इनका गूगली रीड नहीं होता बल्लेबाजों से, और ये बैटिंग भी कर सकते हैं। आपको सबको पता है कि जो PSL खेलते हैं फैंटेसी में, तो उनको उन सबको पता है कि इस्लामाबाद यूनाइटेड की तरफ से ये खेलते हैं शायद, जितना मुझे याद है, और ये नंबर 4 पे बैटिंग करने आते हैं PSL में। तो यहाँ पे तो नंबर 4 पे नहीं बट नंबर 5-6 तक ये बैटिंग करने आ सकते हैं और ठीक ठाक बैटिंग भी कर सकते हैं। तो मेरा लास्ट कंफ्यूजन जो है शादाब खान और मिचेल सैंटनर के बीच में ही है, क्योंकि जिमी नीशम के बाद मिचेल सैंटनर आते हैं और वेस्ट इंडीज़ के तरफ से जो ये जो मैच हुआ था वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट नवंबर में, तो वहाँ पे इन्होंने एक 31 not out का भी इनिंग्स खेला था 18 बॉल्स में। तो अगर एक विकेट यहाँ पे निकाल जाते हैं सैंटनर और 31 या वैसा ही कुछ कर जाते तो हमें लॉस करवा सकते हैं, क्योंकि होम ग्राउंड इनका सैंटनर का ही है। शादाब यहाँ पे पाकिस्तान की तरफ से खेलने आएंगे, तो फिर भी मैं शादाब खान के ऊपर भरोसा दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये T20 format में बहुत अच्छा बॉलिंग करते हैं एंड बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं। तो मेरा फाइनल पिक फ़िलहाल शादाब खान है। टॉस के बाद मैं डिसाइड करूँगा कि मेरा प्लेइंग 11 कैसा होना चाहिए Dream11 का, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में मैंने शाहीन शाह अफरीदी को लिया है ऑब्वियसली। वहाब रियाज़ को मैंने मिस किया, आप चाहो तो वहाब रियाज़ के साथ भी जा सकते हो। बाकी मैंने डगी ब्रेसवेल को लिया है जो बैटिंग भी कर सकते हैं नीचे आके पावर हिटिंग वाला एंड मेनली बॉलिंग करेंगे, तो उनको मैंने लिया है। और जेकब डफी को मैंने लिया है, मुझे लगता है कल ये डेब्यू कर सकते हैं और अगर करते हैं तो trump player as trump player मैं इनको अपने टीम में रखने वाला हूँ। बाकी ब्लेयर टिकनर भी खेलेंगे, इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करना, सिर्फ 5% सिलेक्शन है, अपना काम अच्छे से ये कर सकते हैं। बाकी नीचे से हरीश राउफ जिनका हाईएस्ट स्ट्राइक रेट है among all the Pakistan bowlers in last 2 years in T20 internationals, तो ये ध्यान रखना, हरीश राउफ ट्रम्प हो सकते हैं। मुझे पता नहीं मैं शाहीन शाह अफरीदी को आखिर तक लूँगा या हरीश राउफ को मैं चेंज कर दूंगा, डिपेंडिंग के पाकिस्तान फर्स्ट बॉलिंग कर रहा है या फर्स्ट बैटिंग कर रहा है, ठीक है। अगर फर्स्ट बॉलिंग कर रहा है तो मैं शायद शाहीन शाह अफरीदी के साथ जाऊँ, क्योंकि फ्रेश पिच होगा, उनको मूवमेंट मिल सकता है। और अगर सेकंड बॉलिंग हो तो मैं शायद वहाब रियाज़ या डगी ब्रेसवेल के मतलब <laughs> सॉरी वहाब रियाज़ या हरीश राउफ के साथ जा सकता हूँ। तो मेरा जो फाइनल फ़िलहाल जो टीम है वहाँ पे मैं जेकब डफी को रखा हूँ और मेरा कुछ कॉम्बिनेशन ऐसा बैठ रहा है जहाँ पे मैंने कैप्टन हफीज़ को बनाया है जो मोस्ट सेंसिबल बैट्समैन है फ़िलहाल दोनों टीम से। एंड वाइस कैप्टन मेरा फ़िलहाल डेवन कॉनवे या ग्लेन फिलिप्स में से कोई एक होगा। मैं फ़िलहाल डेवन कॉनवे के साथ जा रहा हूँ जो नंबर 3 पे बैटिंग करेंगे न्यूजीलैंड की तरफ से। तो मेरा कॉम्बिनेशन फ़िलहाल कुछ ऐसा दिख रहा है जहाँ पे एक स्टेबल टीम बनाने का मैंने कोशिश किया है। हालांकि ये फाइनल नहीं है, टॉस के बाद जो भी टीम पहले बॉलिंग या बैटिंग करेगा उस हिसाब से मेरा जो Dream11 का टीम होगा स्मॉल लीग का, वो उसमें चेंजेस होगा। एंड प्लेइंग 11 में भी ऑब्वियसली चेंजेस होगा अगर कुछ ऊपर नीचे होता है तो प्लेइंग 11, ठीक है, क्योंकि हम सिर्फ प्रेडिक्ट ही कर सकते हैं कि ये खेलेगा वो खेलेगा, बाकी फाइनल कॉल तो टीम मैनेजमेंट का ही होगा। तो उस हिसाब से मेरा फाइनल टीम आप अगर आपको चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाओ। आपको प्लेइंग 11 के साथ साथ टॉस रिपोर्ट के साथ साथ मेरा जो फाइनल टीम है मैं वहाँ पे प्रोवाइड कर दूँगा डेडलाइन के 10 मिनट पहले। और टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में आपको मिल जाएगा।